हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, आप सभी का केमिस्ट्री की क्लास में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम संतोष साहू है और हम पढ़ रहे हैं एलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर वन। पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं हम। चैप्टर का नाम आपको ध्यान है, बेसिक कंसेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री, अर्थात रसायन विज्ञान की मूलभूत अवधारणाएँ। मैं लास्ट क्लास में आपको पता के गया था कि रसायन विज्ञान क्या है, केमिस्ट्री क्या है। सही है, ध्यान है क्या रसायन विज्ञान क्या है? विज्ञान की एक शाखा है रसायन विज्ञान, जिसमें पदार्थों के संगठन, संरचना, निर्माण, गुण, उपयोग आदि का अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो आपसे कोई पूछे रसायन विज्ञान क्या है, आप इजीली समझा सकते हो। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्न पदार्थों के संगठन, संरचना, गुण व उपयोग का अध्ययन करते हैं, रसायन विज्ञान कहलाती है। रसायन विज्ञान को आपको दोस्तों पता है अंग्रेजी में क्या कहते हैं? अंग्रेजी में कहते हैं केमिस्ट्री। और केमिस्ट्री शब्द बना है ग्रीक भाषा के शब्द कीमिया से, ये आपको मैं बता गया था। इसके बाद मैं आपको पढ़ा रहा था, हम केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। हाँ भाई, इसके बाद मैं आपको पढ़ा रहा था रसायन विज्ञान का महत्व या उपयोग। ठीक है, तो हम पढ़ रहे थे रसायन विज्ञान का महत्व या उपयोग। पहला महत्व बताया था मैंने आपको, ध्यान करो, दैनिक जीवन में। तो रसायन विज्ञान का एक महत्व मैं आपको पढ़ा चुका था दैनिक जीवन में। मैंने आपको कहा था सुबह जगने से लेकर के रात को सोते समय तक जो जीवन हम जीते हैं वो हमारा दैनिक जीवन है। मैंने बताया था दैनिक जीवन में रसायन विज्ञान का क्या महत्व है। मैंने इस तरह से आपसे कहा था, सुन लो एक बार। सुबह जगने से लेकर रात को सोते समय तक हम दोस्तों अनेक ऐसे पदार्थों को उपयोग में लेते हैं जो रसायन विज्ञान की देन है, जैसे टूथपेस्ट, टूथब्रश, कलम, वस्त्र, किताब, साबुन, अपमार्जक आदि पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है। क्लियर? तो ये मैं आपको पढ़ा चुका था। अब हम पढ़ते हैं दूसरा उपयोग या दूसरा महत्व रसायन विज्ञान का। दूसरा है स्वास्थ्य।
व औषधि में रसायन विज्ञान का महत्व देखो। स्वास्थ्य व औषधि में, स्वास्थ्य का मतलब आप जानते होंगे हेल्थ, जानते हैं स्वास्थ्य, हेल्थ, हेल्थ व औषधि में रसायन विज्ञान का क्या महत्व है, सुनो ढंग से फिर मैं लिखाऊँगा। संग संग आप नोट्स बनाएँ, संग संग आप पढ़ते चलें, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर लाइक और कमेंट भी करते चलें ताकि हमें जोश मिले। स्वास्थ्य व औषधि में रसायन विज्ञान का क्या महत्व है। स्वास्थ्य जानते हो, स्वास्थ्य मतलब हेल्थ, शारीरिक तंदुरुस्ती, सही है। और औषधि जानते होंगे, औषधि वे पदार्थ होते हैं जिन्हें अपन औषधि को देसी भाषा में दवाई बोलते हैं। औषधि वे पदार्थ होते हैं जो रोग के इलाज के लिए काम में लिए जाते हैं। किसी रोग का उपचार करने के लिए जो पदार्थ हम काम में लेते हैं वो औषधि होती है। अच्छा, स्वास्थ्य व औषधि में अब रसायन विज्ञान का क्या महत्व है। देखो, आप पता है आपके शरीर में कोई कमजोरी हो या कोई रोग हो, शरीर में कोई भी कमजोरी हो या रोग हो, आप डॉक्टर के पास जाते हो दिखाने के लिए, सही है। डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर पहले लिखता है, आपको, आपको दिखेगा, आपके शरीर में वो आइडिया लगाएगा। जैसे ही आपके शरीर में कोई कमजोरी या रोग है, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर सबसे पहले लिखता है टेस्ट कि भाई ये टेस्ट कराइए, मलेरिया का कराइए, टाइफाइड का कराइए, डेंगू कराइए, वो देख लेगा आपकी स्थिति और आधार पर टेस्ट कराएगा। आप टेस्ट कराने जाते हो, सामने किसी लैब पर आप टेस्ट कराने जाते हो तो वहां क्या होता है, वहां पर आपका ब्लड वगैरह लेगा वो, आपका मूत्र वगैरह भी ले सकता है, वो टेस्ट पर डिपेंड करता है। तो वहां पर आपका टेस्ट होगा, टेस्ट की रिपोर्ट आएगी, उस रिपोर्ट को फिर आप डॉक्टर के पास ले जाओगे, डॉक्टर उस रिपोर्ट को देख करके बता देगा कि आपके क्या अंदर बीमारी है। अच्छा, टेस्ट कैसे किए गए, अब आप ढंग से सोचो, विभिन्न पदार्थों की सहायता से ही तो टेस्ट किए जाते हैं। तो ये जो टेस्ट किए जाते हैं ये भी रसायन विज्ञान के कारण ही संभव हुए हैं। मेरी बात समझो, डॉक्टर के पास आप गए, डॉक्टर ने टेस्ट लिखे, अब जब टेस्ट होंगे, परीक्षण होंगे, तो वे परीक्षण विभिन्न रसायनों की सहायता से ही तो संभव होते हैं, सही है क्या। अब टेस्ट की रिपोर्ट आती है, डॉक्टर के पास आप जाते हो, डॉक्टर उस रिपोर्ट को देखता है, रिपोर्ट को देख करके उसको पता लग जाता है कि बीमारी कौन सी है, फिर वो लिखता है औषधि उस रोग का इलाज करने के लिए। तो मेरी बात आप क्लियर समझ गए होंगे, वर्तमान समय में यही सिस्टम चलता है। पहले क्या करते थे, पहले ना तो कोई औषधि थी ना कोई टेस्ट होते थे, झाड़ फूक वगैरह से ही रोग का इलाज किया जाता था। आजकल क्या होता है, पहले टेस्ट किए जाते हैं जिससे बीमारी का पता लग जाता है, फिर उस बीमारी का औषधि के माध्यम से इलाज किया जाता है।
तो बहुत इजीली, इसमें कोई कठिन बात नहीं है, आप अपने मन से लिखो, मेरी यही सलाह रहेगी, रटे नहीं। अब इसमें आप क्या लिख सकते हो, सिंपली समझो। स्वास्थ्य व औषधि में क्या उपयोग है बताओ। अपन ऐसे लिख सकते हैं, शारीरिक कमजोरी व रोग, किसी रोग का पता करने के लिए, शारीरिक कमजोरी व रोग का पता करने के लिए या रोग का पता करने के लिए किए जाने वाले परीक्षण, जो परीक्षण जो टेस्ट किए जाते हैं वो रसायन विज्ञान के कारण ही संपन्न संभव हुए हैं। मतलब रसायन विज्ञान के कारण ही हो पा रहे हैं वो, उनमें रसायनों को काम में लेते हैं हम। अच्छा, रोग का पता लगने पर या रोग के इलाज के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले पदार्थ अर्थात औषधियां, ये भी किसकी then है? रसायन विज्ञान की देन है। तो बड़ी इजीली हम इसमें लिख सकते हैं। क्लियर, कोई कठिन बात है नहीं, संग संग लिखते चलो, आगे बढ़ते चलो, समझते चलो। नंबर दो डालो, स्वास्थ्य व औषधि में, स्वास्थ्य व औषधि में डाल दो हेडिंग, स्वास्थ्य व औषधि में। लिखो अब इसमें लिखो, शारीरिक कमजोरी या शारीरिक कमजोरी या किसी रोग के होने पर, शारीरिक कमजोरी या किसी रोग के होने पर किए जाने वाले परीक्षण, किसी रोग के होने पर किए जाने वाले परीक्षण रसायन विज्ञान के कारण ही, दोबारा बोलता हूं, शारीरिक कमजोरी या किसी रोग के होने पर, किसी रोग के होने पर किए जाने वाले परीक्षण, किए जाने वाले परीक्षण रसायन विज्ञान के कारण ही, रसायन विज्ञान के कारण ही संभव हुए हैं, संभव हुए हैं। क्लियर? रसायन विज्ञान के कारण ही संभव हुए हैं। ठीक है, अच्छा आगे लिखो, रोग के इलाज के लिए, रोग के इलाज के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले पदार्थ, रोग के इलाज के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले पदार्थ अर्थात औषधियां, अर्थात औषधियां रसायन विज्ञान की देन है, रसायन विज्ञान की देन है। तो दो उपयोग क्लियर है, दो महत्व क्लियर है आपके। अब तीसरा महत्व देखो, आ जाओ बोर्ड पर फटाफट। तीसरा महत्व देखो रे, सामने ध्यान इधर दो, कृषि में रसायन विज्ञान का महत्व अब किसमें पढ़ रहे हो? कृषि में। अब मेरी बात सुनो भाई, कृषि में भी रसायन विज्ञान का विशेष महत्व है। आपने पढ़े होंगे उर्वरक, उर्वरक का मतलब समझ गए होंगे वे पदार्थ जो भूमि की उर्वरक क्षमता को बढ़ाते हैं, पैदावार करने की क्षमता को बढ़ाते हैं, वे पदार्थ क्या कहलाते हैं? उर्वरक। उर्वरक रसायन विज्ञान की देन है। आज हम ब-, कई प्रकार के उर्वरक काम में लेते हैं ताकि मिट्टी की उपजाऊपन बढ़े, मिट्टी अधिक पैदावार दे। हम यूरिया डालते हैं, डीएपी डालते हैं, ये सब पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है। उर्वरक हुए, कीटनाशी हुए। कीटनाशी आप जानते होंगे, फसल में कोई रोग लग गया, कोई कीट लग गया और उस कीट का इलाज के लिए, उस कीट को नष्ट करने के लिए फसल में जो कीटनाशी डाला जाता है, सही है। खरपतवारनाशी आपने सुना हो तो, खरपतवारनाशी क्या होता है भाई, सुन लेना ढंग से। खरपतवारनाशी क्या होता है, आप देखते हो जैसे आपने मान लो गेहूँ की फसल आप खेत में कर रहे हो तो गेहूँ के साथ, गेहूँ की फसल के साथ कुछ छोटे-छोटे पौधे भी उगते हैं जो गेहूँ की फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। वे छोटे-छोटे पौधे खरपतवार कहलाते हैं। तो कुछ पदार्थ ऐसे भी आते हैं मार्केट में जो खरपतवार को नष्ट कर देते हैं और फसल अच्छी पैदा होती है, उन पदार्थों को बोलते हैं खरपतवार नाशी। ये सभी पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है। इनसे क्या हुआ है, इनसे फसलों का उत्पादन बढ़ा है, फसलों की गुणवत्ता बढ़ी है, हैं, कीट वीट नहीं लग रहे, फसलों का उत्पादन बढ़ा है, फसलों की गुणवत्ता बढ़ी है। तो समझ सकते हैं कि कृषि में भी रसायन विज्ञान का कितना महत्व है।
रसायन विज्ञान ने अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं जिनसे फ़सलों की गुणवत्ता, फ़सलों के उत्पादन में वृद्धि हुई है, जैसे उर्वरक, कीटनाशी, खरपतवार नाशी आदि। एक बात सोचो मेरी बात पहले, आपको पता था आज से बहुत पहले जाएँ अपन सन अठारह सौ सत्रह सौ में जनसंख्या बहुत कम थी। पहले जनसंख्या बहुत कम थी, ज़मीन ज़्यादा थी, लोग कम थे, ज़मीन ज़्यादा थी, पर पैदावार कम होती थी पहले। पहले जनसंख्या तो बहुत कम थी, ज़मीन काफ़ी ज़्यादा थी, पर पैदावार कम होती थी। क्यों? एक तो उन्नत किस्म के पहले कोई उर्वरक वगैरह नहीं थे, दूसरी बात कहूँ कीटनाशी नहीं थे। पहले खूब ऐसा होता था, टिड्डी वगैरह आती थी, पूरे पूरे खेत को, पूरी फ़सल को नष्ट कर जाती थी, खरपतवार नाशी नहीं थे। अब वर्तमान समय में हर रोग का, कृषि से संबंधित, पेड़ पौधों से संबंधित हर रोग का इलाज उपलब्ध है। वर्तमान समय में फ़सलों का इस वजह से पैदावार बढ़ी है। तो इसमें हम ज़्यादा नहीं अपने मन से लिख सकते हैं, पर अपन इतना लिख लेते हैं कृषि में। रसायन विज्ञान ने कृषि के क्षेत्र में अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं जिनसे फ़सलों की पैदावार व गुणवत्ता में वृद्धि हुई है, जैसे उर्वरक, कीटनाशी, खरपतवार नाशी आदि। इतना लिख लेते हैं। तो आप दोस्तों डालो नंबर तीन कृषि में, नंबर तीन कृषि में। हाँ तो भाई नंबर तीन कृषि में, अब लिखो इसमें, लिखो रसायन विज्ञान ने कृषि के क्षेत्र में, रसायन विज्ञान ने कृषि के क्षेत्र में अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं, अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं, अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं जिनसे फ़सलों की पैदावार, जिनसे फ़सलों की पैदावार व गुणवत्ता में वृद्धि हुई है, फ़सलों की पैदावार व गुणवत्ता में वृद्धि हुई है, जैसे उर्वरक, कीटनाशी, उर्वरक, कीटनाशी, खरपतवारनाशी आदि, उर्वरक, कीटनाशी, खरपतवारनाशी आदि। ठीक है, अब चौथा उपयोग देखो नंबर चार।
उद्योगों में। हाँ, रसायन विज्ञान का अगला उपयोग पढ़ने वाले हो आप उद्योगों में। फैक्ट्री, उद्योग जानते हो ना, फैक्ट्री, कारखाने। अब मेरी बात आप तसल्ली से सुनो। देखो दोस्तों, आजकल अपने आसपास कौन-कौन से उद्योग हैं, कारखाने हैं, आप सोचो। आप देखेंगे कहीं चीनी उद्योग, चीनी की फैक्ट्री लग रही है, है चीनी बनती है जहां पर पेड़ पौधे, गन्ने, गन्ना जो होता है उसके रस से चीनी तैयार की जाती है, फैक्ट्री है। और सोचो साहब, लड़का कहता है साहब वस्त्र कपड़े बनने की फैक्ट्री जैसे सूरत, ग्वालियर वगैरह में है, जहां कपड़े बन रहे हैं। और मैं इनकी, लड़का कहता है साहब सीमेंट की फैक्ट्री जहां सीमेंट बनता है, सही है। गिलास उद्योग, गिलास की फैक्ट्री जहां कांच बनता है। प्लास्टिक, जहां प्लास्टिक बनती है, ये पेड़ों पर थोड़ी हो रही है प्लास्टिक, ये भी तो कोई फैक्ट्री में तैयार हो रही है। और सोचो, लड़का कहता है कागज उद्योग, जहां कागज बनता है। पेंट व वार्निश उद्योग, जहां पेंट वार्निश वगैरह बनती है। तो देख सकते हो विभिन्न तरह की फैक्ट्रियां हैं आजकल हमारे आसपास वर्तमान में चल रही हैं। ये सब पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है भाई। तो ये सब फैक्ट्रियां भी रसायन विज्ञान की देन है। पहले कहाँ लोग बाग वस्त्र पहनते थे, बहुत पहले कहाँ सीमेंट था, कांच नहीं था, प्लास्टिक नहीं था, कागज नहीं था, पेंट वार्निश नहीं थे पहले। ये सब पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है। तो ये इनको बनाने वाले, इन पदार्थों को बनाने वाले उद्योग भी रसायन विज्ञान की देन है। तो आज समझ सकते हो आज की स्थिति क्या है। कहीं रबड़ बन रही है, रबड़ उद्योग, कहीं जूते चप्पल बन रहे हैं। आप मेरी बात समझो तो आज मार्केट में बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं और ये फैक्ट्रियां सब रसायन विज्ञान की देन है। ये सब रासायनिक पदार्थ हैं, विभिन्न पदार्थों से बनाए गए हैं। तो आजकल मार्केट में बहुत सारी फैक्ट्रियां चल रही है, वो वो सब रसायन विज्ञान की देन है और लोगों को रोजगार दे रही हैं। पहले क्या होता था, अधिकांश जनसंख्या जो थी वो कृषि पर आधारित थी, सब खेती बाती खेती करते थे। आजकल क्या है, मार्केट में बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं तो लोगों को रोजगार मिला है। इन फैक्ट्रियों के माध्यम से काम करने वाले श्रमिक चाहिए इन फैक्ट्रियों को, और रोजगार मिला है तो आप समझ सकते हो काम धंधा दे रही हैं लोगों को ये फैक्ट्रियां। तो रसायन विज्ञान एक तरह से हम कह सकते हैं लोगों को रोजगार भी उपलब्ध करा रहा है। तो आप समझ गए इसमें लिखना क्या है, बड़े इजी टॉपिक है। हम कह सकते हैं वर्तमान में संचालित अनेक उद्योग रसायन विज्ञान की देन है।
इन उद्योगों ने, अपनी भाषा में लिख लो कैसे भी, वर्तमान में संचालित अनेक उद्योग रसायन विज्ञान की देन है। इन उद्योगों ने लोगों को रोजगार उपलब्ध कराया है। ठीक है, फिर कुछ उद्योगों के नाम लिख लेंगे और कह देंगे ये रसायन विज्ञान की देन है। तो नंबर चार डालो उद्योगों में। हाँ भाई, नंबर चार उद्योगों में लिखो। अब इसमें लिखो, वर्तमान में संचालित अनेक उद्योग, वर्तमान में संचालित अनेक उद्योग, अनेक उद्योग रसायन विज्ञान की देन है। अनेक उद्योग रसायन विज्ञान की देन है। आगे लिखो, ये उद्योग रस, ये उद्योग, ये उद्योग लोगों को, ये उद्योग लोगों को रोजगार उपलब्ध करा रहे हैं। ये उद्योग लोगों को रोजगार उपलब्ध करा रहे हैं। सही है। और लिख लो आगे, लिखो चीनी उद्योग, बोर्ड की तरफ देखो, सबके पीछे उद्योग लगाना है आपको। लिखो चीनी उद्योग कॉमा वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग कॉमा वस्त्र उद्योग कॉमा सीमेंट उद्योग, सीमेंट उद्योग कॉमा ग्लास उद्योग, कॉमा प्लास्टिक उद्योग, कॉमा कागज उद्योग, कॉमा पेंट व बार्निश उद्योग, पेंट व बार्निश उद्योग, कॉमा रबर उद्योग, आदि रसायन विज्ञान की देन है, आदि रसायन विज्ञान की देन है, आदि रसायन विज्ञान की देन है। लिख लिया? तो चार उपयोग या चार महत्व तो हम ये इजीली पढ़ लिए हमने। अब नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। ठीक है भाई, पांचवा उद्योग देखो या पांचवा महत्व देखो। पांचवा महत्व है नंबर पांच, युद्ध में। अच्छा देखो, आज की बात सोचो, वर्तमान में अगर युद्ध होते हैं तो उसमें कई तरह के विस्फोटक पदार्थ प्रयोग में लिए जाते हैं। होमे ना, दो देशों के मध्य लड़ाई हुई तो। अब देखो, रसायन विज्ञान ने आपको पता ही है, परमाणु बम, ये सब रसायन विज्ञान की देन है। अणु बम खतरनाक बम है ये। विषैली गैसें, विषैली जहरीली गैसें जैसे फॉस्जीन वगैरह, सही है। और मैं कई बात करता हूं, चलो कई विस्फोटक पदार्थ जैसे टीएनटी, डायनामाइट, ये सब रसायन विज्ञान की देन है युद्ध में, युद्ध के क्षेत्र में। अब इनसे क्या हो गया है कि युद्ध जो है ये सब पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है। अब इनसे क्या हुआ है कि वर्तमान समय में जो युद्ध है वो पहले के युद्धों से बहुत अंतर है। पहले युद्ध होते थे, आपको पता था क्या होता था, दो राजाओं की सेना आमने सामने खड़ी हो जाती थी, घोड़े हाथी वगैरह पर उनके सैनिक होते थे, पैदल भी होते थे, भालों से लड़ते थे, तलवारों से लड़ते थे। पर आजकल के युद्ध पहले जैसे युद्ध नहीं रहे हैं। आजकल के युद्धों में तो तोप चलते हैं, विस्फोटक सामग्री काम में ली जाती है, विषैली गैसें काम में ली जाती हैं और भयावह स्थिति भी हो सकती है। परमाणु बम, अणुबम भी यूज में लिए जा सकते हैं। आपको ध्यान होगा, हिरोशिमा नागासाकी जापान के दो शहर थे। युद्ध के दौरान अमेरिका ने उन पर परमाणु बम डाला था, वो वहां लाखों लोगों की मृत्यु हुई थी। आज भी वहां पर बच्चे जो हैं वो विकलांग पैदा हो रहे हैं, क्योंकि वहां हानिकारक विकिरणें फैल गई, फैली हुई हैं। तो मेरी बात आप समझने की कोशिश करो कि वर्तमान युद्धों को रसायन विज्ञान ने कितना भयानक बना दिया है।
तो रसायन विज्ञान ने युद्ध के क्षेत्र में अनेक खतरनाक पदार्थ दिए हैं और पहले वाले युद्ध अब नहीं रहे हैं। अब ये तो आप सब चीजें जानते हो, कोई ऐसी नई बात मैं पढ़ा ही नहीं रहा हूं, तो आप इसमें लिखोगे कैसे? आप लिख सकते हैं रसायन विज्ञान ने युद्ध के क्षेत्र में अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं जिन्होंने वर्तमान युद्धों को बहुत अधिक बीभत्स, बीभत्स का मतलब होता है भयानक, बना दिया है। दोबारा सुन लो, रसायन विज्ञान ने युद्ध के क्षेत्र में अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं जिन्होंने वर्तमान युद्धों को बहुत अधिक बीभत्स, खतरनाक बना दिया है। सही है। आगे लिख सकते हैं परमाणु बम, अणुबम, विषैली गैस व विस्फोटक पदार्थ जैसे टीएनटी, डायनामाइट आदि रसायन विज्ञान की देन है। सही है, तो हम लिख सकते हैं, बहुत सरल है। तो आप दोस्तों डालो नंबर पांच युद्ध में, नंबर पांच युद्ध में, और लिखो इसमें, लिखो वर्तमान में, वर्तमान में रसायन विज्ञान ने, रसायन विज्ञान ने युद्ध के क्षेत्र में, युद्ध के क्षेत्र में अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं, अनेक ऐसे पदार्थ दिए हैं जिन्होंने, जिन्होंने युद्धों को बहुत अधिक बीभत्स बना दिया है। बीभत्स का मतलब भयानक, जिन्होंने युद्धों को बहुत अधिक बीभत्स बना दिया है, भयानक बना दिया है। आगे लिखो परमाणु बम, अणुबम, परमाणु बम, अणुबम, विषैली गैसें, विषैली गैसें, टीएनटी, डायनामाइट, ये विस्फोटक पदार्थ है टीएनटी डायनामाइट है ना। टीएनटी का पूरा नाम है ट्राई नाइट्रोटोलुइन, ट्राई नाइट्रोटोलुइन। तो परमाणु बम, अणुबम, विषैली गैसें, टीएनटी, डायनामाइट आदि पदार्थ रसायन विज्ञान की देन है, रसायन विज्ञान की देन है।
ठीक है? और नंबर छह, रसायन विज्ञान का महत्व, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में। तो नंबर छह डालो आप पहले हेडिंग, फिर मैं इसको समझाता हूं। नंबर छह, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में। हाँ तो भैया डाल लिया आपने हेडिंग, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में। अब समझो भाई, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में कैसे रसायन विज्ञान का महत्व है। देखो इधर कोई फैक्ट्री है, फैक्ट्री से निकलने वाला प्रदूषित जल, फैक्ट्री से जो प्रदूषित जल निकलता है और फैक्ट्री से जो प्रदूषित वायु निकलती है, फैक्ट्री से गैस नहीं निकलती क्या प्रदूषित निकलती है? फैक्ट्री से निकलने वाले प्रदूषित जल और प्रदूषित वायु को विभिन्न पदार्थों की सहायता से शुद्ध करते हैं। तो तुम समझ सकते हो प्रदूषित जल को, प्रदूषित वायु को विभिन्न पदार्थों की सहायता से क्या किया जाता है, शुद्ध। तो रसायन विज्ञान की देन है ये पदार्थ जो प्रदूषित जल को, प्रदूषित वायु को क्या करते हैं, शुद्ध। तो अपन सिंपल कह सकते हैं प्रदूषित जल और प्रदूषित वायु को शुद्ध करने में रसायन विज्ञान का महत्वपूर्ण योगदान है। क्लियर? तो प्रदूषण को कम करने में ही तो काम आ रहा है। प्रदूषित जल और प्रदूषित वायु पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं, तो इनको शुद्ध करने में रसायन विज्ञान का काफी अधिक महत्व है। और सुनो, डीजल पेट्रोल के स्थान पर वर्तमान समय में डीजल पेट्रोल जब जलता है तो प्रदूषण फैलता है। वर्तमान समय में आ गया है सीएनजी गैस, सुनी होगी आपने, ये कम प्रदूषण करती है। तो वर्तमान समय में डीजल पेट्रोल के स्थान पर सीएनजी का प्रयोग भी होने लगा है वाहनों में। सही है। हर अच्छा, पेयजल जो है, पेयजल, पेयजल का मतलब पीने के पानी, उसके लिए घरों में आपको पड़ा होगा एक्वागार्ड वगैरह लगे होते हैं। एक्वागार्ड, आर ओ, आर ओ लगे रहते हैं ना। आर ओ भी किसके सिद्धांत पर काम करते हैं? रसायन विज्ञान के सिद्धांत पर काम करता है आर ओ उपकरण, उसमें परासरण दाब का सिद्धांत काम करता है। तो पेयजल को एक्वागार्ड शुद्ध करता है। तो यहाँ पर भी रसायन विज्ञान का महत्व है। काफी सारे महत्व यहाँ पर आप देख सकते हैं रसायन विज्ञान के, और कई सारे महत्व हैं।
सुनो, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में, ये चारों तो आपको दिख ही रहे हैं। प्रदूषित जल, प्रदूषित वायु को शुद्ध करने में रसायन विज्ञान का काफी अधिक महत्वपूर्ण योगदान है। डीजल पेट्रोल के स्थान पर वर्तमान में वाहनों में सीएनजी का उपयोग होने लगा है, जो कम प्रदूषण करता है। पेयजल को शुद्ध करने में एक्वागार्ड प्रयुक्त होने वाला एक्वागार्ड रसायन विज्ञान के सिद्धांतों पर आधारित है। सही है। और बात करूं, चलो ये तो ज्यादा क्या पढ़ें, ये बहुत है इसमें, है ना। तो आप नंबर छह डालो, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में डाल दी हेडिंग। अब इसमें लिखो, लिखो उद्योगों से निकलने वाले, उद्योगों से निकलने वाले प्रदूषित जल, प्रदूषित जल व प्रदूषित वायु को, प्रदूषित जल व प्रदूषित वायु को शुद्ध करने में, प्रदूषित वायु को शुद्ध करने में रसायन विज्ञान का महत्वपूर्ण योगदान है। रसायन विज्ञान का महत्वपूर्ण योगदान है। ठीक है, आगे लिखो, वर्तमान में वाहनों में, वर्तमान में वाहनों में डीजल पेट्रोल के स्थान पर, डीजल पेट्रोल के स्थान पर सीएनजी, सीएनजी गैस का उपयोग किए जाने लगा है, किए जाने लगा है, जो वर्तमान में वाहनों में डीजल पेट्रोल के स्थान पर सीएनजी गैस का उपयोग किए जाने लगा है, जो वायु को कम प्रदूषित करती है, जो वायु को कम प्रदूषित करती है। ठीक है, आगे लिखो, पेयजल को शुद्ध करने के लिए, पेयजल को शुद्ध करने के लिए, पेयजल मतलब पीने का पानी, पेयजल को शुद्ध करने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले, प्रयुक्त किए जाने वाला एक्वागार्ड, पेयजल को शुद्ध करने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला एक्वागार्ड, एक्वागार्ड रसायन विज्ञान के सिद्धांतों पर आधारित है। रसायन विज्ञान के सिद्धांतों पर आधारित है। क्लियर? तो ये उपयोग आप पढ़ लेना, महत्व पढ़ लेना, इतने बहुत हैं, छह महत्व। ठीक है भाई, कोई समस्या है कमेंट करो, कुछ समझ में नहीं आता कमेंट बॉक्स में डालो। अब मैं आगे बढ़ने जा रहा हूं। इसके बाद अब हम पढ़ेंगे भाई नेक्स्ट टॉपिक। ध्यान बोर्ड की तरफ होना चाहिए सभी स्टूडेंटों का। नेक्स्ट टॉपिक जिसकी बात कर रहे हैं अपन, द्रव्य या पदार्थ। द्रव्य या पदार्थ एक ही चीज है भाई। द्रव्य या पदार्थ क्या होता है? द्रव्य पदार्थ क्या है? हमारे आसपास उपस्थित वस्तुएं जिनका द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान शब्द से ही द्रव्य बना है। देखो द्रव अलग होता है और द्रव्य अलग है। द्रव्य लिख रहा है ये, हमारे आसपास उपस्थित वस्तुएं जिनका द्रव्यमान होता है तथा जो स्थान घेरती हैं द्रव्य या पदार्थ कहलाती हैं। जैसे देख लो मेरे हाथ में डस्टर है, ये हमारे आसपास उपस्थित एक वस्तु है जिसका वजन है, इसका वजन है 10 ग्राम 15 ग्राम कुछ तो होगा, और ये स्थान भी घेर रही है, जगह घेर रही है ये, तो ये एक द्रव्य है। ये चौक देख लो, हमारे आसपास उपस्थित कोई वस्तु है जिसका द्रव्यमान है और ये जगह भी घेर रही है, तो ये भी एक द्रव्य है, पदार्थ है। तो आप हेडिंग डालो फिर भाई, द्रव्य या पदार्थ, द्रव्य या पदार्थ, ठीक है, लिख लो इसमें। हमारे आसपास उपस्थित वस्तुएं, हमारे आसपास उपस्थित वस्तुएं हमारे आसपास उपस्थित वस्तुएँ जिनका द्रव्यमान होता है, जिनका द्रव्यमान होता है वह स्थान घेरती हैं। जिनका द्रव्यमान होता है वह स्थान घेरती हैं, द्रव्य या पदार्थ कहलाती हैं, द्रव्य या पदार्थ कहलाती हैं। बोलो गलत लिखा है क्या? उदाहरण इसके, पेड़, किताब, कलम, वायु। लड़का वायु के बारे में सोचता है कि वायु तो पदार्थ नहीं है, वायु में भी वजन होता है भाई। खाली सिलेंडर और भरे सिलेंडर में आपने देखा होगा, भरा सिलेंडर में वजन अधिक होता है, वायु में वजन भी होता है, वायु स्थान भी घेरती है, तो वायु भी एक द्रव्य है। तो ये सब चीजें और भी अपने आसपास की, चाहे कुर्सी, टेबल, मेज कुछ भी हो, सभी क्या हैं? द्रव्य हैं। तो इनको आप लिख लो इसमें जैसे डाल करके, जैसे पेड़, किताब, कलम, वायु आदि। कलम मतलब पेन, पेड़, किताब, कलम, वायु आदि। लिख लिया? अच्छा, अब हम पढ़ेंगे, देखो सामने भाई, द्रव्य का वर्गीकरण। तो द्रव्य के आप दो वर्गीकरण पढ़ोगे, एक तो पढ़ोगे दोस्तों आप द्रव्य का भौतिक वर्गीकरण और एक पढ़ोगे द्रव्य का रासायनिक वर्गीकरण। तो आप एक तो पढ़ोगे द्रव्य का भौतिक वर्गीकरण, दो वर्गीकरण है, और एक पढ़ोगे आप द्रव्य का रासायनिक वर्गीकरण। अच्छा, सबसे पहले हम द्रव्य का कौन सा वर्ग, मतलब द्रव्य के दो तरह से वर्गीकरण किए जाते हैं। एक तो होता है द्रव्य का भौतिक वर्गीकरण और दोस्तों एक होता है द्रव्य का रासायनिक वर्गीकरण। अब द्रव्य जो है भौतिक वर्गीकरण पढ़ रहे हैं, ये तीन तरह के हैं। द्रव्य पदार्थ, एक तो ठोस, एक द्रव आप जानते हो इन्हें, और एक गैस। देख लो अंतर है, ये द्रव लिख रहा है और ये द्रव्य है। द्रव्य मतलब पदार्थ तीन तरह के होते हैं, ठोस पदार्थ, द्रव पदार्थ और गैस पदार्थ। तो द्रव्य का ये भौतिक वर्गीकरण है, ठीक है। हेडिंग डालो, चलो भाई, द्रव्य का भौतिक वर्गीकरण, द्रव्य का भौतिक वर्गीकरण।
अब इसमें लिखो, चलो इसको एक बार डायग्राम बना लो, जैसे ब्लैक बोर्ड पर मैंने बना रखा है ना, ऐसे कैसी द्रव्य को तीन भागों में बांट दो, ठोस, द्रव और गैस। बांट दिया, बनाओ फटाफट, द्रव्य को तीन भागों में बांटो, ठोस, द्रव व गैस। अब सुनो मेरी बात, अब इसमें लिखो, चलो नीचे ऐसे करो आप, पहले लिख लो, लिखो इसमें, लिखो नीचे लिखो, द्रव्य तीन प्रकार के होते हैं, द्रव्य तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक ठोस, नंबर दो द्रव और नंबर तीन गैस। तो तीन तरह के द्रव्य होते हैं। क्लियर? अब एक काम करेंगे, अब इनको आगे पढ़ाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी चली जाएगी। द्रव्य के भौतिक वर्गीकरण की चर्चा हम नेक्स्ट क्लास में भी कंटिन्यू रखेंगे। वीडियो आपको पसंद आए लाइक और कमेंट इस पर जरूर करें। प्रतिदिन 9 बजे वीडियो आपकी मिलती रहेगी आपको chemistry सब्जेक्ट की। प्रतिदिन वीडियो देखें, फेयर कॉपी में आप इन्हें नोट करें। कई स्टूडेंट अब भी ऐसे हैं रफ कॉपी में लिख रहे हैं, रफ नहीं फेयर कॉपी में इन्हें नोट करें। और मैं अब आपसे कल पुनः इसी समय 9 बजे आपसे दोबारा से मिलूंगा। घर पर पढ़ाई करते रहें, जो आपको पढ़ाया जाए उसको उसी दिन पढ़ें, कल के लिए नेक्स्ट नहीं रखें, ठीक है।